Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि न्यू प्रैक्टिस का ये उनतालीसवां वीडियो है, जैसा कि M P work two three, U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and अन्य सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए डेली बेसिस में प्रैक्टिस करा रही हूँ, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों, डेली बेसिस मेरे साथ जुड़े रहिए। परीक्षा जब भी होगा आप उसके इंतज़ार में ऐसा ना हो कि पढ़, पढ़ना ही बंद कर दें। तो डेली बेसिस में कुछ कुछ टाइम देते रहिए। जब भी वैकेंसी जाएगी, एग्जाम होगा, आपका उसमें स्थान जरूर होगा यदि डेली बेसिस पे लगातार बने रहेंगे तो। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, जब एक ढांचे का एक हिस्सा फट जाता है परंतु शरीर के साथ जुड़ा रहता है तो वह क्या कहलाता है? दोस्तों, इसे हम कहते हैं एवल्जन फ्रैक्चर, याद रखिएगा, क्योंकि ऐसी स्थिति प्रायः लिगामेंट पर शरीर के बाहरी बलों के कारण या टेंडन पर पेशी संकुचन के कारण उत्पन्न होता है। क्वेश्चन नंबर टू है दोस्तों कि एशियाई स्नूकर विजेता प्रथम भारतीय खिलाड़ी का क्या नाम है? Name of the first Indian player to win Asian snooker. तो दोस्तों, इसमें आपका राइट आंसर एशियन मर्चेंट दिया हुआ है, बट मैंने जब सर्च किया तो वहाँ पे पंकज आडवाणी दिखा रहा था। तो क्या ये एशियन मर्चेंट सही है? मैंने प्रयास किया जानने के लिए, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं चल पाया। जबकि आपको पता है कि एशियन गेम में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली प्रथम महिला है कमलजीत सिंह संधू, जो 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक प्राप्त की थी 1970 बैंकॉक एशियाई खेल में। क्वेश्चन नंबर थ्री है, किस विटामिन की कमी से रात्रि का अंधापन होता है? Deficiency of which vitamin causes night blindness. Night blindness यानी कि रात्रि का अंधापन जो है विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम, वैज्ञानिक नाम रेटिनॉल है और यह कैरोटीन पिगमेंट से इसका निर्माण होता है। विटामिन ए को हम संक्रमण रोधी विटामिन एंड ग्रोथ विटामिन, वृद्धि कारक विटामिन भी कहते हैं। जो है रतौंधी नाइट ब्लाइंडनेस होता है, जैसे कि हमारी आंखों में दो प्रकार के सेल होते हैं, रोड सेल और कोन सेल। रोड सेल जो है अंधेरे उजाले में फर्क बताता है और रात को एक्टिव रहता है। अगर रोड सेल खराब हो जाता है तो वो रात को नहीं दिखाई देता है।
एंड जैसे कि रोड सेल और कोन सेल, तो रोड सेल जो है आंखों से धुंधला दिखाई देता है अगर ख़राब हो जाता है तो। रात को एक्टिव रहता है, अंधेरे उजाले का फर्क बताता है, अंधेरे में वस्तुओं को पहचानने का कार्य करता है रोड सेल। अगर यह ग्रसित हो जाता है तो रोड सेल पर जो रेडॉप्सिन लेयर होता है वो ग्रसित हो जाता है, तो नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रतौंधी होता है। और जबकि एक कोन सेल होता है, कोन सेल जो है वस्तुओं के रंगों में अंतर करने की क्षमता को बताता है। अगर कोन सेल जो है ग्रसित हो जाता है तो कलर ब्लाइंडनेस यानी कि वर्णांधता रोग हो जाता है, जिसमें रंगों को देखने में, लाल हरा रंग देखने में ज़्यादा दिक्कत होता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, खिलाड़ियों के बीच फ्रस्ट्रेशन का कारण होता है। तो दोस्तों frustration among sports person is caused by, तो वो जो है आकांक्षा और योग्यता के स्तर के बीच तालमेल न बैठा पाना, ठीक है, आकांक्षा और योग्यता के स्तर के बीच तालमेल नहीं बैठा पाते हैं। Mismatch between aspiration and abilities level. Question number five है, क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है दोस्तों? आप सबको पता है क्रिकेट पिच की जो लंबाई होती है बाईस गज होती है। गज में पूछेगा तो बाईस गज एंड मीटर में हो जाएगा बीस दशमलव एक दो मीटर। एंड यहाँ पे फिट दिया है तो फिट में आपका छियासठ से चौहत्तर फीट होता है, तो यहाँ पे छियासठ फीट आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आप एक घोड़े को पानी में ले जा सकते हैं परंतु उसे पानी पीने के लिए बाध्य नहीं कर सकते। यह सीखने के किस नियम से संबंधित है दोस्तों? थॉर्नडाइक ने तीन सीखने के नियम दिया है, लॉ ऑफ रेडीनेस यानी कि तैयारी का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ इफेक्ट प्रभाव का नियम। तो यहाँ पे जब घोड़े को पानी में ले जा सकते हैं बट उससे हम बाध्य नहीं कर सकते पीने के लिए जब तक उसकी इच्छा नहीं होगी, जब तक वो तैयार नहीं होगा, यानी कि यह लॉ ऑफ रेडीनेस नियम लागू होता है, तैयारी का नियम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शैक्षिक व्यवस्था के अनुसार एक अच्छी समय सारणी में होता है। दोस्तों a good time table in a educational system include क्यों किया गया है? एक गुड टाइम टेबल होता है तभी तो सभी शिक्षक जो है समय से जाते हैं और समय से आते हैं, समय से कार्य करते हैं, तो एक कार्यबाध्यता हो जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा शिक्षक के नियमबद्ध और नियमित कार्यबाध्यता। शिक्षक के नियमबद्ध और नियमित कार्यबाध्यता, क्योंकि शैक्षिक व्यवस्था की धुरी जो है शिक्षक ही होता है। अतः शैक्षिक व्यवस्था में शिक्षक की नियमबद्धता और नियमित कार्यबाध्यता शैक्षिक व्यवस्था के सुचारू रूप से चलते रहने में मुख्य भूमिका अदा करती है।
क्वेश्चन नंबर एट है, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस संघ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? In which year was International Table Tennis Federation established? तो दोस्तों 1926 में अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस संघ की स्थापना हुआ था। टेबल टेनिस को पिंग पोंग भी बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्राणायाम का तात्पर्य है प्राण धन आयाम, यानी सांसों पर नियंत्रण करना। ठीक है, तो प्राणायाम से तात्पर्य होता है श्वासों पर नियंत्रण करना। तो यहाँ पे ब्रीदिंग यानी कि श्वसन आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्राणायाम के तीन घटक होते हैं, पूरक, कुंभक एंड रेचक। पूरक का मतलब होता है श्वास को धीरे धीरे अंदर ले जाना। कुंभक का मतलब होता है श्वास को रोकना। दो प्रकार के कुंभक होते हैं, बाह्य कुंभक एंड आंतरिक कुंभक। श्वास को अंदर रोके रखना आंतरिक कुंभक, श्वास को बाहर रोके रखना बाह्य कुंभक होता है। तीसरा होता है रेचक, यानी श्वास को धीरे धीरे बाहर निकालना। क्वेश्चन नंबर दस है, कार्बोहाइड्रेट लोडिंग पारिभाषिक शब्द जो कि खिलाड़ियों द्वारा प्रयोग किया जाता है, इसका अर्थ है वह ऊर्जा की मात्रा जिसको हम कर सकते हैं। तो दोस्तों लोडिंग शब्द से ही समझ जाइएगा कि ये हमारी मांसपेशियों में जमा रहता है, जब हम एक्टिविटी करते हैं तो उस समय हमको ऊर्जा देता है या एंडोरेंस से संबंधित होता है। इसका उपयोग सहन शक्ति स्पर्धाओं में प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, आपको सही मिलान करना है। यहाँ पे देखना है जो चेकमेट है ये शब्द किससे संबंधित है? शतरंज से, तो ए का जो है फोर हो जाएगा। गुगली शब्द किससे है? तो आप सबको पता है क्रिकेट से संबंधित है, बी का फाइव हो जाएगा। बाइसिकल किक, मैंने बताया है कि किक शब्द जहां भी आएगा वो फुटबॉल से रिलेटेड होगा, सी का थ्री हो जाएगा। डेक शब्द हॉकी से रिलेटेड है, डी का टू हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुआ। इसमें वर्तमान में पच्चीस लाख धनराशि दिया जाता है। दोस्तों मेजर राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का दो हज़ार इक्कीस में नाम बदल करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है, इसलिए अब सर्वोच्च पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है। पर जैसे कि खेल रत्न पुरस्कार के अंतर्गत आपका मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसको हम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कहते थे, वो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से शुरू हुआ और इसमें अब वर्तमान में पच्चीस लाख धनराशि दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इकसठ में हुआ एंड इसको वर्तमान में पंद्रह लाख धनराशि दिया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में हुआ और उसमें वर्तमान में पंद्रह लाख धनराशि दिया जाता है। लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार दो हज़ार दो में शुरू हुआ, उसमें वर्तमान में दस लाख धनराशि इनाम में दिया जाता है।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, शरीर में वसा की मात्रा का अनुमान लगाने हेतु किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों आप सबको पता है वो स्किन फोल्ड कैलिपर का प्रयोग किया जाता है। बट कभी कभी पूछ लेता है कि इस स्किन फोल्ड कैलिपर में जो है पकड़ बनाने के लिए कितना मानक दाब होता है, तो वो 10 ग्राम प्रति मिलीलीटर स्क्वायर होता है, होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौदह है, थकान की अवस्था में किसी प्रतिरोध के साथ या प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? जब भी प्रतिरोध आ जाए, the ability to perform work with और against resistance under fatigue is called. तो दोस्तों जब अगेंस्ट रेसिस्टेंस यानी प्रतिरोध के विरुद्ध शब्द आए तो सबसे पहले जानिएगा सहनशीलता की तरफ जाइएगा। थकान भी शब्द आ गया तो सॉरी दोस्तों, प्रतिरोध को हटाने या प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता आते ही आप स्ट्रेंथ पर जाइएगा। और फिर थकान भी शब्द आ गया तो थकान, थकान किसमें होता है? थकान की अवस्था में भी कार्य करते रहना सहनशीलता होती है। तो यहाँ पे शक्ति सहनशीलता, ठीक है, प्रतिरोध के विरुद्ध शक्ति हो गया, थकान की अवस्था में कार्य करना सहनशीलता हो गया, यानी शक्ति सहनशीलता यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, जो हमारा स्ट्रेंथ होता है वो तीन प्रकार का होता है, डायनेमिक स्ट्रेंथ, मैक्सिमम स्ट्रेंथ यानी अधिकतम शक्ति, दूसरा विस्फोटक शक्ति एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ, और तीसरा स्ट्रेंथ एंडोरेंस शक्ति सहनशीलता। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्रशिक्षण के दौरान थकान की आभास का क्या कारण होता है? The feeling of fatigue during training is caused by. तो प्रशिक्षण के दौरान थकान का आभास का कारण होता है लैक्टिक एसिड। जैसा कि जो हम प्रशिक्षण करते हैं तो उस समय जहाँ भारी मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होती है, ऊर्जा बनाने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, तो ऊर्जा बनाने के लिए जितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उतना ऑक्सीजन पूर्ति नहीं हो पाता और ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा बनने लगता है, जो ऊर्जा न बन करके लैक्टिक एसिड बनने लगता है, इससे शरीर में थकावट होता है। और कुछ उस, उस थकावट को जो ऐसा महसूस होता है कि अब कुछ नहीं हो पाएगा, उसको सेकेंड विंड कहते हैं। जैसे ही हम थोड़ा रेस्ट लेते हैं पुनः ऑक्सीजन भरपाई होने लगता है और ऊर्जा बनने लगता है, जिससे हम फिर नॉर्मल पहले वाले स्थिति में आ जाते हैं, तो उसी को हम सुपर कंपनसेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों सुब्रतो कप जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। सुब्रतो कप फुटबॉल से संबंधित है। यह अंतर विद्यालय ट्रॉफी है फुटबॉल की, जो 1960 से शुरू हुआ। जैसे कि फुटबॉल में सीनियर पुरुष के लिए संतोष ट्रॉफी 1941 से शुरू हुआ। जूनियर पुरुष के लिए फुटबॉल में doctor V C Roy trophy and sub junior पुरुष के लिए मीर इकबाल हुसैन ट्रॉफी 1977 से, सीनियर महिला के लिए बेगम हजरत महल ट्रॉफी और अखिल भारतीय अंतर विश्वविद्यालय ट्रॉफी में आशुतोष मुखर्जी ट्रॉफी। उसके अलावा फुटबॉल में Chakola gold trophy, FIFA cup, Merdeka cup, Rovers cup, federation cup, Nehru cup, अंतर्राष्ट्रीय Nehru gold cup, IFA shield cup, D N D C M cup, SAFF cup, Copa cup, Lal Bahadur Shastri trophy and Durand cup, Rajiv Gandhi gold cup, Kalinga cup, Caesars cup, Nagji trophy, Vitthal trophy, Tata memorial trophy, Pacific cup आदि इसमें आते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधा की ऊंचाई कितनी होती है? दोस्तों 110 मीटर पुरुषों के लिए होता है बाधा दौड़ और 100 मीटर महिलाओं के लिए और 400 मीटर पुरुष महिला दोनों के लिए होता है। सभी में 10 बाधाओं की संख्या होती है। तो 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधा की जो ऊंचाई होती है 1.067 मीटर होती है, जबकि 100 मीटर में महिला के लिए 0.84 मीटर और 400 मीटर पुरुष के लिए 0.914 मीटर, 400 मीटर महिला के लिए 0.762 मीटर। क्वेश्चन नंबर 18 है, आउट कबड्डी खिलाड़ी बैठ जाते हैं। तो दोस्तों जो कबड्डी में आउट होते जाते हैं वो बाहर सीटिंग ब्लॉक में बैठते हैं, जो आठ गुणे एक मीटर का बना होता है। क्वेश्चन नंबर 19 है, ईसीजी सूचक है। तो ईसीजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, जो हृदय की अनियमितताओं को पता लगाने का प्रयोग किया जाता है। यह हृदय के संकुचन और प्रसारण के दौरान उसमें उत्पन्न विद्युत बल को मापने के लिए इस यंत्र का उपयोग किया जाता है, ईसीजी का। यह माप शरीर के बाहरी सतह से लिया जाता है, जिससे इससे शरीर हृदय में किसी प्रकार के विकार का पता लगाया जा सकता है। तो हृदय में किसी भी प्रकार का विकार हो तो ईसीजी से हम पता लगाते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ से। जबकि ईईजी का मतलब होता है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम, जो मस्तिष्क में कोई भी विकार होता है तो उसका पता लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता है। तो दोस्तों शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता जो है वह मुख्यतः लोगों के आम स्वास्थ्य में सुधार करना है। शारीरिक शिक्षा व्यक्ति को स्वास्थ्य एवं सुरक्षा आदतों के लिए निर्देश देती है एवं खेल व क्रीड़ाएं सुरक्षा स्वास्थ्य प्रेरक पद्धति के तहत ही खेली जाती है। क्वेश्चन नंबर 21 है, शारीरिक क्रियाओं में भाग लेने का मुख्य उद्देश्य है। तो शारीरिक क्रियाओं में the main purpose of participating in physical activities. तो दोस्तों इसका मुख्य उद्देश्य होता है अपनी शक्ति का बेहतर प्रदर्शन करना, अपनी शक्ति का बेहतर प्रदर्शन करना।
ठीक है, तो to display your strength better, तो अपनी शक्ति का बेटर प्रदर्शन करना, यानी कि सारी क्रियाओं में भाग लेने का मुख्य उद्देश्य है शरीर को स्वस्थ रखना तथा किसी भी कार्य या खेल के दौरान अपनी शक्ति का बेहतर प्रदर्शन करना होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्न में से कौन सा स्कूल स्वास्थ्य शिक्षा कार्यक्रम का भाग नहीं माना जाता है? तो दोस्तों स्वास्थ्य निर्देश देना यानी कि हेल्थ इंस्ट्रक्शन उसको दे सकते हैं, हेल्थ सर्विस दे सकते हैं, स्वास्थ्य निरीक्षण उसको कर सकते हैं, इंस्पेक्शन, लेकिन स्वास्थ्य प्रशिक्षण यहाँ पे हम नहीं दे सकते हैं, तो ये आपका नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से क्या स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? Which are the following is not related to school health programming. तो दोस्तों यहाँ पे हम स्कूल हेल्थ प्रोग्राम में हम स्वास्थ्य संबंधी रिकॉर्ड रख सकते हैं, साफ सफाई कर सकते हैं, रोगों का उपचार ये सभी आएगा, बट आपका कैरियर संबंधी परामर्श यहाँ पे नहीं आएगा, इस स्वास्थ्य के अंतर्गत नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सैद्धांतिक रूप से नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान क्या है? Conceptually Netaji Subhash National Institute of Sports is. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं साई जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, जिसको 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में उसका स्थापना हुआ। साई के चार कार्यात्मक खंड हैं, जिसमें से अकादमिक शैक्षिक खंड, दूसरा संचालन खंड, जो, जो शैक्षिक खंड है उसमें दो हैं, एक खेलों के लिए अकादमिक खंड और दूसरा शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड। तो खेलों के लिए अकादमिक खंड के अंतर्गत हमारा N S N I S Patiala आता है। तो यहाँ पे एक क्या है, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान खेल का शैक्षिक केंद्र है, एजुकेशन सेंटर ऑफ स्पोर्ट्स। जबकि शारीरिक शिक्षा का शैक्षिक केंद्र कौन है? L N C P E Trivandrum, ठीक है। और जो N S N I S Patiala है, एक खेलों के लिए अकादमिक खंड है। जो पटियाला है इसमें N S N I S Patiala के रूप में जाना जाता है और इसमें प्रशिक्षक का प्रशिक्षण ले रहे शिक्षक खिलाड़ी को एक वर्ष डिप्लोमा कोर्स कराया जाता है एंड स्पोर्ट्स कोचिंग में दो वर्ष masters course and sports medicine में दो वर्ष डिप्लोमा कोर्स एंड शारीरिक शिक्षा अध्यापकों के लिए छः सप्ताह के सर्टिफिकेट कोर्स और सेवारत प्रशिक्षकों के लिए पुनश्चर्या कार्यक्रम भी कराया जाता है। एंड समय समय पर आईओसी सहित कोर्स, संगोष्ठियाँ, कार्यशालाएँ, क्लिनिक आयोजित किया जाता है। और चिकित्सकों व विज्ञापनों के लिए वार्षिक छात्रवृत्तियाँ व खेल विज्ञान क्षेत्र में शोध के लिए प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से चुनिंदा संस्थानों को प्रोजेक्ट अनुदान भी इसमें किया जाता है। इसको शारीरिक शिक्षा का मक्का भी कहा जाता है। एशिया का जो है सबसे बड़ा यह खेल संस्थान है, याद रखिएगा।
खेल जगत का मक्का कहा जाता है एन एस एन I S को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, विद्यार्थी सामान्यतः बेहतर सीखते हैं। तो दोस्तों कब बेहतर सीखेंगे? क्या यदि निर्विघ्न व्याख्यानों के कई घंटे दिए जाएं, यदि व्याख्यानों के बीच में विराम के कई घंटे हों, यदि सभी कक्षा अवधियां साठ मिनट लंबी होती हों, यदि संकेतित मानसिक कार्य के बाद कार्यकलाप में एक परिवर्तन किया जाए। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सबसे ज़्यादा करेक्ट लग रहा है कि संकेतिक कार्य के बाद थोड़ा सा ब्रेक करके उसको परिवर्तन करके चेंज करके करेंगे तो उसमें एक्साइटमेंट बढ़ेगा। ठीक है, if a change in activity is followed by a focused mental task. ठीक है, यानी कि यदि संकेतित मानसिक कार्य के बाद कार्यकलाप में परिवर्तन या चेंज लाया जाता है तो विद्यार्थी आसानी से सीखते या कार्य करते हैं। कठोर कार्य के बाद हल्के कार्य करने में विद्यार्थी शीघ्रता करते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, लंबी कूद में टाई को ब्रेक करने के लिए क्या किया जाता है? तो तीन अवसर दिए जाते हैं और दूसरा दूसरा में भी अगर टाई आ गया तो तीसरा दिया जाता है, उसमें टाई आ गया तो नेक्स्ट बेस्ट परफॉर्मेंस को लिया जाता है। तो यहाँ पे अगले श्रेष्ठ निष्पादन पर विचार होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एक मानक स्विमिंग पूल की लंबाई क्या होती है? What is the length of a standard swimming pool? तो दोस्तों जो स्विमिंग पूल होती है वर्तमान में इसका जो लंबाई चौड़ाई है पचास गुणे पच्चीस मीटर है, यानी कि पचास मीटर जो है वो लंबाई है और पच्चीस मीटर जो है वो चौड़ाई है। और इसे पानी का तापमान जो है पच्चीस से अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और चार प्रकार के मुख्य रूप से इसमें तैराकी हैं, free style and butterfly, back stroke, breast stroke. इसमें सबसे फ्री स्टाइल सबसे तेज गति का है, उसके बाद बटरफ्लाई, उसके बाद बैक स्ट्रोक और सबसे लास्ट में ब्रेस्ट स्ट्रोक। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, एक बास्केटबॉल कब और कितना होता है? सॉरी दोस्तों, इसमें क्या है, इसमें बास्केटबॉल का भार पूछा है दोस्तों, बास्केटबॉल का भार कितना होता है? ठीक है, यहाँ पे इंग्लिश वाला देखिए, when and how much does a basketball weight. Weight पूछा है, याद रखिएगा भार। ठीक है, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, भार पूछा है, बास्केटबॉल का भार कितना होता है, तो पाँच सौ सड़सठ से छः सौ पचास ग्राम तक इसका भार होता है, याद रखिए। छः सौ से साढ़े छः सौ ग्राम होता है, तो यहाँ पे पाँच सौ सड़सठ से छः सौ पचास ग्राम होगा।
ठीक है दोस्तों, सी और डी सेम ही सेम ऑप्शन हो गया है, ठीक है, लेकिन एग्जैक्ट मैं बता रही हूँ। और जो कोर्ट ग्राउंड का एरिया होता है अट्ठाईस गुणे पंद्रह मीटर का होता है। जो रिंग होता है, टोकरी जो है वो पैंतालीस सेंटीमीटर व्यास का होता है। और बास्केटबॉल की लंबाई जो है चालीस सेंटीमीटर, सॉरी दोस्तों यहाँ पे बास्केटबॉल का भार पूछा है पाँच सौ सड़सठ से छः सौ पचास ग्राम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, बास्केटबॉल गेम में एक टीम में कितने सब्स्टिट्यूट होते हैं, स्थानापन्न। How many substitutes, how many substitutes does a team have in a game of basketball. तो इसमें कुल बारह खिलाड़ी होते हैं, इसमें पांच खिलाड़ी स्थायी रूप से खेलते हैं और सात खिलाड़ी सब्स्टिट्यूट होते हैं, ठीक है, अस्थायी होते हैं। यहाँ पे सात आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, बॉक्सिंग में एक राउंड की अवधि कितनी होती है? तो what is the duration of one round in boxing. दोस्तों बॉक्सिंग के एक राउंड में तीन मिनट का होता है। इसमें बॉक्सिंग में जो है प्रत्येक तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं और प्रत्येक राउंड में एक मिनट का ब्रेक दिया जाता है, टाइम आउट दिया जाता है। और बॉक्सिंग प्रतियोगिता में अधिकतम पैंतीस वर्ष की आयु के प्रतिभागी भाग ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, खो खो में कितने क्रॉस लेन होते हैं? How many cross lane are there in kho kho. तो दोस्तों नौ खिलाड़ी होते हैं तो आठ ही आठ लेन होंगे, तो क्रॉस लेन जो है आठ होते हैं, आठ बैठते हैं, एक दौड़ाने वाला रनर होता है, ठीक है। तो वर्तमान में जो है जो आपका खो खो का ग्राउंड है सत्ताईस गुणे सोलह मीटर का होता है और लॉबी की जो चौड़ाई होती है डेढ़ मीटर होता है, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में इकतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए, हम सब मिलकर उसको हल करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे अन्य लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।